हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने Fin Nifty के अंदर बढ़िया प्रॉफिट कमाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन Fin Nifty के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, आज के दिन Fin Nifty के अंदर क्या हुआ। आज के दिन Fin Nifty फ्लैट ओपनिंग हुई और उसके बाद एक रेंज के अंदर फंस चुकी थी, जो कि एक ऑप्शन बायर के लिए ऐसा मार्केट बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है, प्रीमियम डीके के वजह से ज्यादातर बिगिनर यहाँ पर लॉस करते हैं। तो ऐसे मार्केट के अंदर आप लोगों को ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। अब चलिए देख लेते हैं कल का मूवमेंट कैसा रह सकता है Fin Nifty के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम पहले चलते हैं वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो कल के दिन Fin Nifty गैप डाउन खुल सकती है। तो अगर आप लोगों ने आज के दिन सी होल्ड कर रखा है तो यहाँ पर आप लोग हो जाइए सावधान। कल के दिन 9:15 पर मार्केट ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए, अब हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन Fin Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन Fin Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 18,780 का। अगर इसके ऊपर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहां पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहां पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,745 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहां पर रह सकता है 60 से लेकर के 80 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Fin Nifty इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 18,780 का, और इस लेवल को यहां पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहां पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहां पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहां पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,820 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहां पर रह सकता है, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये, जो कि लेवल होगा 18,714 का। और उसके बाद आप लोग यहां पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।
दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Fin Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है अठारह हजार छह सौ बावन का। अगर इसके नीचे कल के दिन Fin Nifty गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहां पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहां पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहां पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,690 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहां पर रह सकता है 50 पॉइंट का। और उसके बाद आप लोग यहां पर सेफ पुट साइड के तरफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Fin Nifty इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है अठारह हजार छह सौ बावन का, और इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहां पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहां पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहां पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,615 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहां पर रह सकता है 18,714 का, और उसके बाद आप लोग यहां पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Fin Nifty फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन होगा 18,714 से लेकर के 18,652 के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है। या तो एक पर्टिकुलर लेवल यहां पर ब्रेकआउट कर जाती है, जो कि लेवल है 18,714 का, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल साइड के तरफ जा सकते हैं। या तो ये वाला लेवल यहां पर ब्रेकडाउन कर जाती है, जो कि लेवल है 18,652 का, तब आप लोग यहां पर सेफ पुट साइड के तरफ जा सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं Fin Nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।